नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज के इस वीडियो में हम बहुत ही कमाल का सेटिंग बताने वाले हैं, जो कि आपके कंप्यूटर laptop के लिए होने वाला है। तो पूरा वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। साथ ही साथ इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो जैसे कि आप सभी लोग अपने मोबाइल फ़ोन में कोई भी एप्लीकेशन को यूज करते होइएगा, तो उसमें क्या होता है कि जैसे आपको यूट्यूब चलाना है या फिर फेसबुक चलाना है, तो उस पर सिर्फ एक बार ही क्लिक करने से आपका वो एप्लीकेशन ओपन हो जाता है। लेकिन यदि आप अपने laptop या कंप्यूटर में इसी चीज़ को ओपन करते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आपको अपने browser में जाना होता है। browser में जाने के बाद फिर वहाँ पे आपको सर्च करना पड़ता है बारी बारी से नाम दे करके, तो फिर उसके बाद वहाँ पे आता है। लेकिन आज के इस वीडियो में हम पूरा कंप्लीट प्रोसेस बताने वाले हैं किस तरह से आप अपने laptop या डेस्कटॉप में कोई भी किसी भी browser का लिंक बना सकते हैं। जैसे कि आपको फेसबुक खोलना है तो सिर्फ एक बार क्लिक कीजिएगा, आपका फेसबुक जो पेज है वो ओपन हो जाएगा। यदि आपको गूगल ओपन करना है तो किस तरह से आप अपना जो है यहाँ पे देखिए, जैसे हम यहाँ पे एक बार क्लिक किए, यहाँ पे गूगल पेज का ओपन हो रहा है। उसी तरह से हम यहाँ पे यूट्यूब का भी आपको दिखा देते हैं। जैसे हम यहाँ पे एक बार क्लिक किए, यहाँ पे यूट्यूब जो है ओपन हो गया। इस तरह से जितना भी आपका मन चाहे वेबसाइट है उसको आप क्रिएट कर सकते हैं, shortcut बना सकते हैं और सिर्फ एक क्लिक ही करने से आपका जो वो वेबसाइट है वो काम कर जाएगा। तो किस तरह से आप इस प्रोसेस को पूरा कंप्लीट कर सकते हैं उसी के बारे में आज हम आपको पूरा कंप्लीट बताने वाले हैं। तो इसमें जो है कोई एक्स्ट्रा जो है किसी एप्लीकेशन का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। ये जितना भी सेटिंग हम आपको बताएंगे वो आपके कंप्यूटर में भी रहता है, आप उसी जगह से उसे यूज कर सकते हैं। पूरा वीडियो सिर्फ लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले जो मेरा shortcut बना हुआ था उसको भी हम डिलीट कर दिए। अब हम जानेंगे किस तरह से shortcut बनाएंगे। तो उसके लिए पहले आपको अपने जो laptop या फिर डेस्कटॉप है उसमें browser को ओपन कर लेना है और जिस चीज़ का आप यहाँ पे अभी बनाइएगा, जैसे हम यहाँ पे यूट्यूब का बना रहे हैं तो यहाँ पे यूट्यूब को पहले हम ओपन कर लेंगे, जिस तरह से सर्च करते हैं ठीक उसी तरह से। अब यहाँ पे जो ये जो एड्रेस बार होता है लिंक आपका, इस लिंक को आपको इस तरह से कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद क्या करना है, आपको यहाँ पे डायरेक्ट चले जाना है डेस्कटॉप के ऊपर में। फिर उसके बाद यहाँ पे लेफ्ट क्लिक कीजिएगा। लेफ्ट क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे आपको आ जाना है। ये प्रोसेस को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, थोड़ा ध्यान से देखना है आपको। यहाँ पे आपको न्यू पे आए, आना होगा। न्यू पे आने के बाद यहाँ पे आपको shortcut सेलेक्ट करना है।
यहाँ पे shortcut जैसे आप सिलेक्ट कीजिएगा उसके बाद इस तरह का ऑप्शन दिखाई देगा। इसी बॉक्स में सिर्फ आपको, हम यहाँ पे आसान भाषा में आपको समझाने का पूरी कोशिश कर रहे हैं, इसी बॉक्स में आपको इसे जो लिंक आप कॉपी किए थे उस लिंक को यहाँ पे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद फिर यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद फिर यहाँ पे यदि आप नाम देना चाहे तो आप यहाँ पे नाम ऐड कर सकते हैं। जैसे जो भी चीज़ यहाँ पे जिस चीज़ के लिए आप यहाँ पे लिंक बनाया है वो यहाँ पे आपको टाइप कर देना है उस चीज़ का नाम। जैसे हम यहाँ पे यूट्यूब बनाए तो यहाँ पे यूट्यूब आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। आप अपने हिसाब से कोई दूसरा नाम भी आप यहाँ पे दे सकते हैं। उसके बाद फिनिश बटन पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे फिनिश बटन पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे विथ आइकॉन के साथ में यहाँ पे आपको shortcut दिखाई देगा। अब आपको कभी भी यदि आपको यूट्यूब चलाना है तो आपको गूगल प्ले यहाँ पे क्रोम browser में जाकर के सर्च बटन में जाकर के कुछ भी नहीं करना है, डायरेक्ट आप यहाँ पे डबल क्लिक कर देना है। आपका ये जो है जो भी जिस चीज़ का आप shortcut बनाए थे, जैसे यूट्यूब का बनाए थे, आपका ओपन हो जाएगा। ठीक उसी तरह से जैसे हम यहाँ पे दो तीन एग्जाम्पल आपको दिखा देते हैं थोड़ा जल्दी में। यहाँ पे जैसे आपको फेसबुक का करना है तो यहाँ पे हम फेसबुक टाइप कर दिए हैं। फेसबुक जैसे टाइप कर दीजिएगा, फिर उसके बाद उसी तरह का प्रोसेस जो है आपको यहाँ पे फॉलो करना है। इस तरह से जितना भी एप्लीकेशन, जितना भी वेबसाइट browser आप यूज करते हैं, जो भी आप रेगुलर यूज करते हैं उसका इस तरह से shortcut बना सकते हैं। सोशल मीडिया का आप shortcut बना सकते हैं, जैसे फेसबुक हो गया, ट्विटर हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, इस सब चीज़ सभी चीज़ों का जो है आप यहाँ पे बना सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे हम दे दिए इसका नाम एफ बी, अब यहाँ पे फिनिश बटन पे क्लिक कर दीजिएगा तो इस तरह से देखिए यहाँ पे ये भी आ गया। अब इसे जैसे डबल क्लिक कीजिएगा यहाँ पे ओपन हो जाएगा। ठीक उसी तरह से किसी चीज़ का भी आप यहाँ पे बना सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे हम ट्विटर का या भी अभी एक और हम क्रिएट करके दिखा देते हैं, या फिर कोई ऐसा वेबसाइट जैसे आप ऑनलाइन का दुकान कर रहे हैं अपना, तो आपको ऑनलाइन की दुकान में क्या होता है कि ज़्यादातर जो है इस वेबसाइट का हमारे हिसाब से यहाँ पे ज़्यादा ज़रूरत होता है सरकारी रिजल्ट का, क्योंकि इसी वेबसाइट के थ्रू से हम हमें जो है सही जानकारी जल्दी ही मिल जाता है कि कौन सा वैकेंसी जो है अपकमिंग है, कौन सा आने वाला है, कौन सा अभी चल रहा है, कौन सा एंड हो गया, किसका रिजल्ट आने वाला है, सभी तरह का जानकारी हमें मिलता है। तो इसका लिंक हम कॉपी कर लिए, उसके बाद फिर यहाँ पे डेस्कटॉप पे आ जाएंगे, फिर यहाँ पे shortcut में जाएंगे न्यू के बाद, फिर उसका यहाँ पे पेस्ट बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद फिर यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे जो भी आप यहाँ पे नाम देना चाहते हैं आप अपनी मर्जी के हिसाब से दे सकते हैं। और उसके बाद फिर यहाँ पे आपको फिनिश बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे फिनिश बटन पे क्लिक कीजिएगा आपका वो shortcut रेडी हो जाएगा। यहाँ पे देखिए जैसे डबल क्लिक कीजिएगा वो आपका ओपन हो जाएगा, कभी भी जब भी मर्जी आप इसे ओपन कर सकते हैं। ठीक उसी तरह से अभी हम यहाँ पे जो है ट्विटर के लिए बना रहे हैं और यहाँ पे ट्विटर कॉपी कर लिए, इसको हम पूरे पेज को हम यहाँ पे बंद कर दिए। अब उसके बाद फिर से हम यहाँ पे न्यू पे गए, shortcut में गए और यहाँ पे फिर उसके बाद इसको पेस्ट कर दिए। यहाँ पे फिनिश नेक्स्ट करके यहाँ पे जो भी नाम देना चाहते हैं वो नाम यहाँ पे दे करके यहाँ पे फिनिश बटन पे क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पे देखिए ट्विटर के लिए भी यहाँ पर shortcut हम क्रिएट कर लिए। अब आपको जब भी ज़रूरत पड़ेगा इस तरह से आप shortcut का यूज कर सकते हैं। साथ ही साथ आप चाहे तो एक सोशल मीडिया का जितना भी shortcut होता है उसको बना करके अभी इसको सबको एक फोल्डर में भी आप इस तरह से खींच करके रख सकते हैं। जब भी आपको यहाँ पे इसका इस फाइल का नाम आपको दे देना है सोशल मीडिया, तो इस तरह से आप जो भी नाम देना चाहते हैं उस तरह से दे दीजिएगा। उसके बाद जब जैसे आपको ज़रूरत पड़ेगा इसे ओपन करके, जैसे आपको यूट्यूब चलाना है तो यहाँ पे इस बटन पे क्लिक कर दीजिएगा, डायरेक्ट यूट्यूब प्ले हो जाएगा। उसी तरह से जो भी लिंक आप बनाए हुए रहिएगा उसको सिर्फ एक क्लिक करने से आपका वो वेबसाइट ओपन हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आज का ये अपडेट आप सभी दोस्तों को पसंद आया होगा। मिलते हैं फिर, फिर किसी नए अपडेट के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।